अलो गाईस, इंडो आयस मा आपसवानू स्वागत छे, फर्स्ट आर्टिकल, ग्लोबल, इनोवेशन, टेकनोलोजी, अलायन्स ना बारा मा छे, जैने शोर्ट मा आपणे गीता कहिये छे, तो जुओ न्यूस सूछे, रीसंटली आज गीता छे, तो एनो नवमो फाउंडेशन डे, सेलिब्रेट करवामा आवया छे, अने ज्यारे अनो फाउंडेशन डे, सेलिब्रेट थेर्यो आतो, तो ज्यारे आपणा यूनियन, साइन्स और टेकनोलोजी मिनिस्टर छे, तो एमना द्वारा केहमा आवया, क्या ग्लोबल, इनोवेशन, टेकनोलोजी, अलायन्स द् बहारतनी अंदर इनोवेशन अने इंडेस्ट्रियल रिसर्च और डेलोपमेंट माटे एक केटालिस्ट तरीके, एटलेके उत्प्रेरक तरीके कार्य करवामा आवया छे, एटलेके एना वखाण करवामा आवया छे, तो आपडे अग्लोबल इनोवेशन और टेकनोलोजी अ आनू फूलफर्म लखो, अने एना सीवाई आ तमारे लखाणू छे के जे ग्लोबल इनोवेशन टेकनोलोजी अलायंस एक नोट फार प्रफिट पबलिक प्रावेट पार्टनर्शिप छे, अने खास करीने आने कौना द्वारा प्रमोट करवामा आवी छे, आपन तमारे ल बनने द्वाराव साथे मडिने जोहिंटली आने प्रमोट करवामा आवी छे, इतलाज माटे आने पॉबलिक प्रावेट पार्टनर्शिप के आवामा आवे छे टले के जाहर शेत्रा आने खानगीक छेत्रा तो बनने नूँ संयूक ते साहस छे तो आतमने खवर पड़ीग आज इक्वर्षन छे नों आंशर समाइलोच अजी पीए सू छे अने इन्डिया आनु मेंबर छे के नहीं समझी गया इतला माडे जू तमने पूछी हैं इन्डिया आनु मैंबर छे के नहीं असानी माटे छे अने आनी अंदर कितली कंट्री इस मेंबर छे दरेक लोगो वी सर आना वी से तयार करेने राग जो डैफिनेटली डैफिनेटली एक्जाम मां क्वेशन आवी शके छे हावे आपड़े नेक्स्ट आर्टिकल चुए पिल्बित टाइगर रिजव ना बार मां आप पिल्बित टाइगर रिजव आपने ओल्रेडी पन वीडियो मां कवर करे आने आ अतियारे न्यूज मां के मावी चे तो जो पिल्बित टाइगर रिजव चेने तो एने फर्स्ट इंटरनेशनल अवर्ड मोलो चे टी एक्सटू नो जे टी एक्सटू छेना टी एक्स्टू जैने आपने टी इंटू टू पंड कई शके आनो चेने सेंट पिटर बर् लक्षे राखों आवी होतू कि अतियारे जी ट्लीफम टाइगर नी पॉपिल्बिट टाइगर रिजव इस इनफर्मेशन लेवाने चे कि आने फॉष्ट इंटरनेशनल अवर्ड टी एक्स्टू सा माटे मलो समझी क्या कारण के कारण के जो आईयां चेने लगवग बीहज जुओ जस्ट काली टाइगर नी पॉपपुलेशन 25 सती पिल्बिट टाइगर रिजव नी वाद छे 2004 मां पंड 2018 मां जारे टाइगर नू एस्टिमेशन थायू तो आज पिल्बिट टाइगर रिजव छे तो एनी अंदर टाइगर नी पॉपुलेशन 65 थेगे समझी गया अने इटलाज मांते टाइगर नी पॉपुलेशन छे तो आगानों बदो वधार हो थेगे डबल करता नव मां वधार बारे आज पिल्बिट टाइगर रिजव छे तो एने टाइगर ना कंजर्वेशन मांते सारवेवु कारय कर्यू क्या वाई आनि इटला मांते जिफ पिल्बि एक्सेलेंस अवोर्ड ऑध günट्र है जो अजे टी एक्सी चु चै नवा अक्सपेशबोर्ड ओध पन चे तो आज हम्जेय का ईक्सेलेंस अवोर्ड रागें опor I. जो खुबगज इंपॉर्टान्ट छे Keys conservation excellence award for 2020 TX2 समझी गया तो आा conservation excellence award कोने मलें च्यआ तो m aquesta कंजर्वेशन एडिया त्रांस बारूंडरी मानस conservation एडिया चाहिने तो इंदिया चलिक लिट अंस दा खरुड होते तो आज में याद राख़ेजुड मानस नेशनल मानस कंजर्वेशन एरिया च्छे तो एने कंजर्वेशन एक्सलेंस अवर्ड 2020 मल्यों च्छे तो याद राखवा पर से आमां के अंडेस्टेंडिंग ना आवे समझी गया तो आतम में याद राखे देजो आपड़े आ टी एक्स टू छे एनना विसे थोड़ी लए तो जो 2010 ने अंदर रस्यानों सीटी सेंट पिटर्जबर्ग तो त्यां जे 13 तेर टाइगर रेंज कंट्री चे टाइगर रेंज कंट्री लेके एवा देश जहां टाइगर्स जोवा मड़े चे तो एवा देश ना जे लीडर चे तो एनी समिट हेल्ड थे याती और एन एनी कंपरीजन मां डबल टाइगर करी शुँ आप थर्टीन टाइगर रेंज कंट्री ने अंदर आप रकानों लक्षे राखों मा आवियो तू अनि भारत या जे लक्षे चे तो एन्ने अचिव करी दिदू चे समझी गया तो जो टी एक्स टू छे ने तो इस दी ग्लोब अवर्ड विच वस सेट अप इन 2010 इन सेंट पिटर्सबर्ग रश्या बाइ इंटरनेशनल ओर्गनाइजेशन वर्किंग फोर टाइगर कंजर्वेशन लाइक व्व्व एफ यू अन्डिप आयूशेन ग्लोबल टाइगर फॉंड चे अन्ड लाइन सेर्वास मांगे चे के आजे अवर्ड छे तो एन 2010 मां सेंट पिटर्सबर्ग मार रश्या मां इन सेट अप कराओं आवे होतो कौना द्वारा तो इंटरनेशनल ओर्गनाइजेशन द्वारा वेरियस कंजर्वेशन ओर्गनाइजेशन चे एंजियोस चे जेवरते डव्व डव्व चे यून डिप चे आईउसेयन चे तो आब दा द्वारा चे इंटरनेशनल ओर्गनाइजेशन जे एनिमल ना वाइल्ड लाइफ ना कंजर्वेशन मांटे कार्य करे छे तो इब दा द्वारा टी एक्सटु अवर्ड चे तो इन्हें सरू कराओं आवे होतो तो अत्यार तमारे श्यू मां डबल कर दी आती समझी गया तो आत अमारे याद राहनों चे एक्जामन प्मेंट ओफ यू खुबज रेलेवंट चे अन्ने एमस्ट्राइप विसेपन में तमने क्वेशन पुछेलो चे अन्ने पच्छी नेशनल टाइगर कंजर्वेशन ओथरीटी विसेपन क्वेशन पुछेलो चे पचिएटाईगर एस्टिमेशं विसेपन क्वेशन पुछेलो चे पूनं अवलोकन विसेपन क्वेशन पुछेलो चे तो आमाथी हावह कोई क्वेशन बने लागतू ना थि एकले आपड़े पचे किए यहाए मतलब जे बीजा टोपिक छे तायमा आपड़ नो जे debt platform छे तो एमा 6,000 करोड रूपया छे तो एनू equity infusion करोड मावी छे अटले के सरकार द्वारा छो जार करोड नू investment करोड मावी छे साधी वासमसम जो तो equity infusion एटले सुथ है के capital रोकवा मावी छे सरकार द्वारा आज एन आई-ाइ-ए-फ debt platform छे समझी गया अवे आने sponsor कौन कर छे या debt platform ने तो sponsor करे छे NIIF समझी गया बदा तम्हें पढ़ता ने जेस्ट खाली आपड़े exam माटे point of view important suit छे NIIF समझी गया तो आपड़े एन आवी से थोड़ी वदारे information रहा ना चे त्यारे जेस्ट एटली याद राखो कि सरकारे जे आत्मनीर पर भारत नूँ पैकेज जाहर करो मावी छे तो एनाज भागुर्पे सरकार द्वारा जे national investment infrastructure fund छे तो एमा investment करो मावी रहे चे जे थी करीने जे आपड़े इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर छे तो एनी अंदर जे fund छे तो ए इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर छे the government had set up the 40,000 crores national investment infrastructure fund in 2015 दरेक लोको note down कर से 2015 मा आने set up करो मावी छे एज एन investment vehicle for funding commercially viable greenfield and brownfield and stalled infrastructure project most important छे के भाई आप fund ने तमें 2015 मा create ता करे हो पन ए सानी माटे छे तो आई प्रकार नूँ investment vehicle छे सानी माटे तो मानी लोके जेपन commercially viable greenfield और brownfield प्रोजेक्ट होए अब या तमें greenfield और brownfield ते समझो होगे मानी लोके उन्चे ना तमने एमदाबाद airport नो एक्जामपल आपू मानी लोके एमदाब अतियार तो जो आपडो जे सरदार वलबभाई पटेल international airport छे तो अल्रेडी बने लूँ छे पन ए बने ला एरपोर्ट भा मानी लोके तमारे renovation करूँ छे तो एनी अंदर का एक शुधारा वदारा का एक नवाएवा करवा चे तो आ जे प्रोजेक्ट वाए एनी माटे कोई project शरू करूँ करूँ तो एनने brownfield project याव एटलेडी तिया एरपोर्ट तो बने लूँ छे समझी गया परन्तु परन्तु तमें जुई वशे के जे धोलेरा में एक airport बने चे और एरपोर्ट ऑफ इंडिया द्वारा धोलेरा में एक airport बना माविरियो चे अन्या मोधी शाहिब ने ड्रीम प्रोजेक्ट चे समझी गया तो मजाग नती करतो रियल मां कव चू शरकार नों जे गुजरात सरकार नों की वीजन चे के जे धोल परण तो खाले बंजर जमीन पड़ी आती समझी गया परन तु हवे सु करण माचे तिया एरपोर्ट बना माविर चे तो आने सु क्या मावे आने के वा माचे ग्रीन फिल्ड समझी ग्रीन फिल्ड प्रोजेक्ट क्या मावा चे जहां कसुद ना वाए और नवे सर्ती नुक्सान थाए तो पच्छे सरकान ने तो नुक्सान वेठावन वारा होए ने इतला माटे जे वायबल प्रोजेक्ट होई भविशे मां एमा ती काई रीटन मा ली सकते माने लो के तम्हें धोलेर आमावा एरपोर्ट बनावाँ तो आपण एमदाबाद नी नजीक मां को इंटरनेशनल एरपोर्ट ना थी समझी गया तमारे राजकोट ने सूरत ने बदी जगिया जाओ पड़े तो इटना माटे सूत है के धोलेरा मा बन चे तो अमदाबाद एरपोर्ट चे यहां सख़द ने ट्राफिक वायबल तो तमने यहां इंटरनेशनल एरपोर्ट उप अबना मायोरिग चे समझी गया तो आतमे याद राग जो ओले राम एरपोर्ट बन चाहिए तो ओविएसली सरकारने इंकम थाशिद खेंते इतला माटे कॉमर्षियली वायबल फ्रोजेक्ट गणमा मा आवे चे समझी गया तो आतमे याद राग जो इट वोस सेट अप एज आल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट्ट पंड्ड कहीं चैने अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट्ट पंड चैने तो आज कोई रेगुलेटरी और आधरीटी ने जुरिस्ट्रिक्षन मा आवे कैंना आवे समझी गया कोई regulatory authority आने क्या आने के control करे के ना करे आ वीडियो ना comment box मा answer लग जो most important question छे UPSC level नो छे समझी गया UPSC level नो question छे इटला माँटे तमारे थोड़ी detail मां information ग्यादर करूँ पर छे आ एक privately pulled जे मतलब कि private लोको द्वारा एक ही कुरूत करो मा आव तो आज ए fund छे समझ पचाश टका जेटलू investment करे छे और बाकी नो 51% चे तो थर्ड पार्टी इंवेस्टर पासे ती लिए मावे छे लिए के वीजा जे इंवेस्टर होए जेवरत तम्हें जोगों के एनरजी ट्रांसपोर्टेशन हाउजिंग वाटर वेस्ट मैनेजमेंट अन अधर इंफ्रास्ट्रक्ट्टर रिलेटेट सेक्टर्स इन इंडिया मेंली आमा तम्हें जोगों तो एनरजी होए समझ गया उर्जा सेतरा छे वच्छे ट्रांसपोर्टेशन वहान व्यवार वा आवे छे तो आ तमने खवर पड़िए एना पछी आमें तमने एक क्वेशन पूछे न ए आई एम नो दरेक लोको आंसर आप जो वीडियो मां पार्टिसिपेट कर जो बराबर छे पार्टिसिपेट कर सो एटली वधारे मजल से जो हुए एक आकड़ बत्ता पहला आपने ए बहुत साची कवाई आने तमने अपेक्षा तो हुए ते पंट रियाल मा हुँ तमने एज कहिश के इसके बद्दू छाने रियल मा आतियारे पॉसिबल ना थी आतियारे पॉलिटी नो तो हूँ कई रीते सेट कर जो ए तो तमने खबर अच्छे समझी गया एटले पॉलिट एम टीचर ना थी जेस्ट खाली आ आपणी होबी माटे करिया छे एटले ए बदू शक्ये ना थी एटले तमें मानिलो के जो आने आमा भी बीजी वस्तु हुँ तमने ए पंड कहुँ कि आपणी जे करेंट अफेस नी चैनल छेने ए मैक्सिमाम एक अथवातो डोड वरस चा आने छे एटले मारे एक प्रकार एक टाइम चे तो इने मैने ज़ करवाबड़े समझी गया त्यारे मारो वरक्लोड तयारे वधि जेस है एटला मारे पाच्छी एक के डॉड वरस पच्छी ये शक्या नाई बने समझी है त्यास दिदिये तमें दर्यक दर्यक लोको आपनी जे चैनल आवे छहे नाव एडवांटेज तमें लो औने सो टका गैरंटी छे कि तमें रिलीजियसली आ करेंट आफेस नाव फॉलो करसो तो तमने क्यारे पन करेंट आफेस मा वांदो नहीं आवे आवे आनी सो टका गैरंटी छे औने UPSC नी एग्जाम आवी जैसे समझी ग बदू शक्या ना थी हैं कियारण के हूं फूल टाइम टीचर ना थी आनने पच्छी सुद आएके जारे जवाबदारियों वदे तो एना इसाबती पच्छी दरेके दरेक वस्तु मैनेज ना थे शक्या तमें समझी सको चो समझी गयाना जश्ट खाली आपड़े पैशन माट समझी गया तो ए रीते आपने जोईश्वू पन मारा ख्यालती मारा वर्कलोड वदी जैसे अने इटलाज माटे अतियार्थी तमें एक के डवाड़ वरेस नो टार्गेट राकी ने चाल जो बराबर छें तो आ थोड़ी तमने जस्ट खाली इंफोर्मिशन आपपानी आती आने कोई व्यक्ति एक आपड़ा मेंबर आता तो एमना द्वारा एक क्वेशन पूछामा आवे हो तो कि मुट्डा भागना जे कॉंटिनेंट छे तो एना वेस्टन मार्जीन उपर मानी लोगे आए एक कॉंटिनेंट छे आपड़े आफ्रिकन कॉंटिनेंट लही है तो ए ऐमां तम्ए जो सोन वेस्ट कोश्ट ऊपर छे तो तमने कॉल्ड गारेंट जोवा मड़े से अने एक वस्त्तु याद राखोंगी जे मेंपर मार्जीनं उपर कोल्ड तो एक ओल्ड करण्ट होए एनो मतलब ए थियो के चा त्या जे पाणी छे तो ए पाणी के ऊँछ ठंडू पाणी चा समझी गया अन्ने छहाँ ठंडू पाणी हुए तो त्या सू क्रियेट था हाई प्रेसर होए समझी गया गरम पाणी होए जवरते मैं तमने अल नीनो कीदो तो तुछ दो किया तमने समझाता है मैं पानी गरम थे जा तो एना ठी फ्रेसर ए फोड़ाए से आणे था पानी एंटल सवक्रदायू पैरी तू तो moisture लाईने कई बाजू जाए आ तरफ जाए चे एना इसाब थी आ बाजू छे तो ए रेइणफॉल थाथ नथी तमने खवरपड़ी माने लोग के आने जगे लोग प्रेसर होत ने अई या माने लोग के लोग प्रेसर होत तो हवा आ तरफ हावत तो हवा आ तरफ आवत ने यह मोईस्चर लईने आवाद तो पचिया तरफ रेंफॉल था समझी गया अनि इटला इस मांटे जे डेजर्ट छे तो वेस्टन कॉंटिनेट उफर फॉर्म थाए चे कारण के तम्हें जो सो तो त्यां सुव होए चे तो त्यां कोल्ड करेंट एनी नजिक थी पसार था तो होए चे अनि इटला मांटे ए मार्जिन उपर वर्साथ था तो न थी इटला मांटे डेजर्ट नो फॉर्मेशन थाए चे समझी गया तो आ एक रेशनल आपड़े वाद करी समझी गया तो आतमने खवर पड़ी यह से जेवर्द मैं तमने पहलू समूद्र वाड़ू अपड़े देसी भासम कहें अब आटली मां उतारवानी बाबतो चे अनि रूसी मूनियों ना बदाये तो आपड़ा देश चे तो एनि अतियार आटली खराब परिश्तित इटला मांटे चे समझी गया एक्टले इंटलीजन लोको भी हता समझी गया बाकी अमूक लोको यह अपड़े मानिया चे अनि ना एक्षप करियो तो पाचि महा भारत मां माना नू बराबर तो आतमने ख़वर पड़ी गई तो ए तम्हें आब आज ए आएफ चे अल्टरनेटी उन्वेस्टन फंड तो एनो आंसर आप जो अने एनी केटेगरी तमारे खास लखवाने चे बर अने टलाज मांटे जे वियेटनाम चे तो एने इंडिया ने आसिया डिफेंस मिस्टरल मीटिंग चे तो एमाँ इनवाइट करू चे अवरस मां बे वकत समीट थाए चे यान एना चेर्मेंशिब चे तो हममेसा रोटेट करती रहा सम्जीगया तो हवे आपने थोड़ी गर्स सू चहे समझी गया तो जो बहजार साथ मां सेकेंड ऐसेंस इफेंस मिनिश्ट्रियल मीटिंग था याती सिंगापूर मां समझी गया शिंगापूर मां था याती आने त्यारे डिसीजन लिवाम आवेओ त्यूति का दम्म प्लस माँ कन्वरट करूछे तधो प्लस आवयरी आवयरी जे आसेयान थ्यायान कांट्रीश चे तौग आव sorta आवापनर ह्ये जो डायालोग पार्टनर हे यूपी एसीए 2018 नी एकजामा क्वेशन पूछो हतो कि जे आसियान छे तो एना फ्री ट्रेड पार्टनर कंट्रीज केटला छे तो एमा आटली कंट्रीज जाओ छे काया काया तो ओस्टिलिया चे चाइना चे इंडिया चे जपन चे न्यूजिलेंड चे रिपबलिक अप कोरि आठे 8 कंट्रीज मेंबर चे समझी गया तो आतमें याद राग जो इस्ट एसिया समीट छे तो एमा आसियान नी 10 कंट्रीज आने आठे 8 कंट्री आवे चे तो आतमें याद राग जो हवे आपने थोड़ी वदारे इन्फोर्मेशन आना विशे लाइए तो बेहजार अने स आठे 8 डायलोग पार्टनर्स ट्रेंथन सिक्योरिटी और डिफेंस कोपरेशन और पीस स्टेबिलीटी और डेवलोपेंट इन रिजन एटले कि आखास करने आपड़ू जे इंडियान ओशन रिजन छे एना सिया जे साओध इस एस रिजन छे तो आने अंदर पीस आवे सिक्योरिटी और जे डिफेंस कोपरेशन चे तो एने मेंबर कंट्रीज नियु अच्छे सु करू स्टेंथन करो माटे आ जे ADMMM प्लस मेकेनिजम छे तो एने एस्टाब्लीज करो मावियो तू अने आठ डायलोग पार्टनर तो में तमने किदा छे ने आ आठे आठ माटे क स्टाब्द छे तो एनों यूस करो मावे छे अगरीड फाव एरिया अप्रेक्टिकल कोपरेशन अन्डर दीज मेकेनिजम अने आमाँ प्रेक्टिकल एरिया अप्रेशन इंदर आलोको कोपरेशन करे छे तो आत अमारे एक्जामना पॉइंट आफ्यो याद राखोनी जरू आफ्यो नाथी जेस्ट उपर में तमने किदू एटलू तम्हें याद राख जो एक्जामना पॉइंट आफ्यो ए रेलेवंट छे अवे चलो आप वीडियो ना कमेंट बॉक्स मां आंसर आपो के रीशन्टली आस्यान ना कया नंबर नी वर्चुवल समीट हेल्ड थे कैट डिक्लारेशन ना तहत थे याथी हालमा आस्यान मां किटली कंट्री आना मेंबर छे समझीगे तो आवा जे में में पॉइंट छे तो ये तम्हें धरेक लोको एक्जामना पॉइंट ओफ्यो रेलेमंट छे दरेक लोको वीडियो ना कमेंड बॉक्स मां लखे रीवीज समझीगे जेवते में तमने इस्ट एस्या समीट की दिन हुँँ तो ओपन ली तमारी सामय कव चून आणके आपड़े को यह उन ना थी के मेंबरी कार्ट छे के इंटरनल मेंबरी छे तो एनी अंदर फीड थे जा आपड़ू माइंड छे ने तो एनने कंटिनियोसली तमार रेलेवंट छे अने एना पचे आपड़े नेक्स्ट आर्टिकल जोईए तो एक खास करिने आई एम एसी छे तो आ आई एम एसी तो सून एटले के बहुँ जल्दी नेशनल मेरिटाइम डोमेंड अवेने सेंटर बनी जसे समझी गया तो आपड़ा डिफेंस मिनिस्टर द् डोमेंड अवेने सेंटर बनाव दिवा माव से अने खास करिने आ एक्जाम ना पॉइंट फी रेलेवंट ना थी जस्ट खाली इनफोर्मेशन माटे याद राग योका आपड़ने भविश्यमा आ रिते सेंटर ने चेंज करी दिवा माव से अवे आपड़े थोड़ी वध पाइच्वा बनाव डेटा इंडिये नेवी रिलेटेन वाव डैटा इसेंट उडि तीडिंधाद बा़े यो आपकेत ये एक्याख या Henry से टपक करांवा रही तो आपड़ेट घ्री गृम पाइच्ड सेंट रहें केंगा सेंग स्ब्सक्राइट याना आपने डियल इंफो करोम आविए हो तूु आने कौना द्वारा प्रु आउड ने करोम आविए ठूर Крас 94 चांब्ला संग ह कुराओश MP4 conqu 20%. 2004 मां ओप्रेशनल थायू गुरुग्राम मां लोकेटेड छे अने अतियारे आनु जे खास करने जे इंफोर्मेशन मैनेजमेट एनने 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 एनलिसी सेंटर छे तो एनने भविशेनी अंदर नेशनल मेरिटाइम डोमेंड अवेर्नेस सेंटर बनाई दिया मावस है तो आ यहां बराई गया तो पच्छी यहां साइंटिस बनाई जवाँ पड़े आने आपणे करवान ने कांट के पच्छी फिला साइंटिस बेरोज गर थाई जाने बदू आपने काम नहीं करवान बराबल छे तो गाइस वीडियो आवें पूरो करिया वीडियो गमे तो लाइक खास करी ने टेलिग्राम चेनल ने जरू ज़एंका जो आवे कोई वाय काले हुग तो कि पहला जो वीडियो मा जोस ना थे तो जोस तो जाए पन अत्यार सुए अल्ली मॉर्निंग आपने होई ने एटले चा पिदा अगर वाया तियारे चा तो नाम अले ने अमड़े बद थेंक्स पो राचिंग ताम रबदानो दियो सुभ जाए